केरल के राजयपाल ने खुद को बताया हिंदू आरिफ मोहम्मद खान ने क्यों कहा ऐसा हिंदू होने के पीछो दिया कैसा तर्क इंदू नहीं समाझी सूलीभे, विया थाखिट्टी अबेट्ट की थाधिट्न की कार्ट एंड का व्या राटिंध लिवा राटिट्स थाट्रिप्स ज विज इन लुक्टट एंड अंड टूड़ इं पीजिए टृब लिग्ट्ट का तर्बी, मैंना डंड के विल्ट्ट ऑन लुट । केरुल के राजयपाल आरिफ मोहम्मध खान ने एक कारेक्रम के दोरान कहा कि आपको मुझे हिंदू बुलाना चाहिए उन्होंने कहा कि देश में जब उपनिवेशवाद था तो हिंदू शब्द का इस्तेमाल करना बिल्कुल ठीक था उस वक्त हिंदू मुस्लिम सिख कहने का मतलब नहीं था क्योंकि अंग्रेजों ने इसके अधार पर समाज में नागरिकों के सामान्य अधिकार तै करने शुरू कर दिये थे सरसयद का जिकर करते हुए उन्होंने कहा था कि सरसयद ने एक बार कहा था कि मुझे नहीं लगता कि हिंदू एक धार्मिक शब्द है बलकि बोगौलिक शब्द है जो भी भारत में पैदा हुआ है भारत में उगाए गए अनाज को खाता है भारतिय नदियों का पानी पीता है वो हिंदू कहलाने के लायक है